मेरे सभी मित्रों को नमस्कार। Dawa Gyan यूट्यूब चैनल पर आप सभी दोस्तों का स्वागत करते हैं। आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं अल्फा एंजाइम कैप्सूल के बारे में, जिसमें आपको मेनली पांच कंटेंट मिलेंगे। जिसमें पहला कंटेंट है Alpha Galactosidase जो कि 150 mg पर है, दूसरा है Lipase एंजाइम जो कि 3 mg पर है, तीसरा है Alpha Amylase एंजाइम जो कि 50 mg पर है, चौथा है प्रोटीएस एंजाइम जो कि 25 mg पर है और लास्ट लैक्टेस एंजाइम जो कि 7 mg पर ईच कैप्सूल में रहता है। यहाँ 10 कैप्सूल की एक स्ट्रिप आती है जो कॉस्ट करती है एक सौ बीस रुपए। लगभग एक कैप्सूल आपको कॉस्ट करेगी बारह रुपए। इस दवा को मार्केटेड किया जाता है एलेम्बिक फार्मास्यूटिकल्स द्वारा। तो आइए एक एक कर हम इस कैप्सूल की विशेषताएं भी जान लेते हैं। तो दोस्तों, अल्फा एंजाइम कैप्सूल का उपयोग भोजन को पचाने के लिए किया जाता है। अगर कोई व्यक्ति को खाना ठीक से नहीं पचता है तो ऐसी कंडीशन में इसे लेने पर बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है। इसे लेने पर डाइजेशन प्रॉपर तरीके से हो जाता है। साथ ही अपच हो, गैस हो, पेट में दर्द हो, हार्टबर्न जैसी समस्या इसे लेने पर नहीं होती। कई बार खाना ज्यादा हो जाने की वजह से व्यक्ति को डाइजेशन से जुड़ी कई प्रॉब्लम हो जाती है। अल्फा एंजाइम कैप्सूल लेने पर बहुत ही जल्द इससे राहत भी मिल जाता है। ओवरऑल इस मेडिसिन का उपयोग कमजोर डाइजेशन या खाना ना पचने की समस्या में किया जाता है। डोसेज भी हम इसके जान लेते हैं। तो इसे अडल्ट में नॉर्मली एक कैप्सूल सुबह और एक कैप्सूल शाम को खाना खाने के बाद लेने की सलाह दी जाती है। इस दवा को आपको लंबे समय तक नहीं लेना है और आपको तभी तक इसे लेना है जब तक आपके डॉक्टर ने इसे लेने की सलाह दिए हो। साइड इफेक्ट भी हैं इस मेडिसिन के कुछ, जैसे कि दस्त की समस्या हो सकती है, नौसे की प्रॉब्लम होना या पेट दर्द इसे लेने पर हो सकता है। दोस्तों, पहले से अगर आपकी किसी भी प्रकार की दवाइयां चल रही हो या कोई और अन्य प्रॉब्लम हो तो उस बारे में आप अपने डॉक्टर को बताना नहीं भूलिएगा, या अपने फार्मासिस्ट से भी आप एक बार कंसल्ट कर सकते हैं। अल्फा एंजाइम कैप्सूल आपको मेडिकल स्टोर पर इजीली उपलब्ध हो जाती है, लेकिन अगर बाय चांस नहीं मिल पा रही है तो इसके अलावा ब्लेनो इजेड कैप्सूल मेडिकल स्टोर पर उपलब्ध हो जाती है। इन दोनों ही दवा का कंटेंट कार्य आपको सेम मिलेगा। आशा करते हैं दोस्तों आपको हमारे द्वारा दी गई इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो। अगर आपको इस मेडिसिन से जुड़े कोई भी प्रश्न हमसे पूछना है तो comment के माध्यम से आप हमसे पूछ सकते हैं। जल्दी मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट वीडियो पर।